Hello everyone, welcome to WayToOfficer. I hope you all are doing well. So आज का वीडियो है english के रिगार्डिंग, क्योंकि बैंकिंग में english बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है एक, और इसको हम बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते क्योंकि आधे से ज़्यादा जो अच्छे लेवल के एग्जाम्स हैं उसमें english पूछी जाती है, राइट। सो english को तो हमें बहुत अच्छे से पढ़ाई करनी है। और सबसे पहले तो मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी कि जिनके भी मन में ये डर है कि english बहुत ही डिफिकल्ट है या फिर मैं english बैकग्राउंड से नहीं हूँ या मेरा मीडियम हिंदी रहा है हमेशा से, तो मैं english में अच्छा स्कोर नहीं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगी, तो ये डर अपने मन से निकाल दीजिए, क्योंकि जो लैंग्वेज आज आप अभी बोल रहे हो हिंदी, वो बहुत ज़्यादा टफ है english लैंग्वेज से। तो अपने आप पर ये सोचिए कि अगर आप हिंदी कर सकते हो, हिंदी बोल सकते हो, हिंदी पढ़ सकते हो, हिंदी समझ सकते हो, तो english आपके लिए बाएं हाथ का खेल है, कुछ नहीं है। सिर्फ आपको एक महीने, दो महीने, तीन महीने इसे कंटिन्यू होकर करना है, आप आराम से अच्छा स्कोर कर ले जाओगे। तो ये डर तो सबसे पहले अपने मन से निकाल दीजिए, क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जो हिंदी मीडियम से हैं वो भी अच्छा करते हैं, english मीडियम वाले तो अच्छा करते ही हैं क्योंकि उनकी हैबिट रहती है, राइट। और हिंदी मीडियम वाले भी अच्छा कर सकते हैं। मैं खुद एक हिंदी मीडियम स्टूडेंट रही हूँ एंड मैं भी कहीं ना कहीं मैंने जो चीज़ स्ट्रैटेजी बनाई है वो कहीं ना कहीं वर्क कर रही है, इसलिए मैं आपसे कह सकती हूँ कि हाँ, इंप्रूवमेंट हो सकती है, आप अच्छा बिल्कुल कर सकते हो। और इसका एग्जाम्पल भी मैं आपको दिखा सकती हूँ। सो मैंने SBI Clerk mains का मॉक दिया था, इसमें फोर्टी क्वेश्चन थे english के, जिसमें से मैंने थर्टी फाइव अटेम्प्ट किया था। थर्टी क्वेश्चन मेरे करेक्ट हुए थे, फाइव रॉन्ग हुए थे, twenty eight point seven five मेरा स्कोर बना था एंड परसेंटाइल रही थी english में eighty eight point eight two. तो कहीं ना कहीं मुझे इंप्रूवमेंट देखने को मिली है, क्योंकि मेरे pre में भी इतने नंबर कभी नहीं आए हैं। मेरे pre में ग्यारह, बारह, तेरह ऐसे नंबर आते थे स्टार्टिंग में, बट जिस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया भी है, पहले भी बताया मैंने english के बारे में कि किस तरीके से english को इंप्रूव कर सकते हैं और मैं क्या कर रही हूँ, सो उससे कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। एंड दूसरा स्कोर भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये SBI Clerk mains mock number three है Oliveboard का। इसमें मैंने अटेम्प्ट किया था टोटल थर्टी सिक्स क्वेश्चन, जिसमें से थर्टी वन करेक्ट हुए थे, फाइव रॉन्ग हुए थे और इसमें मेरा स्कोर बना था twenty nine point seven five and percentile रही थी english की ninety four point one nine. So yes, और भी मैंने स्कोर इस तरीके से अपलोड किए हुए हैं अपने चैनल पर। अभी कल ही मैंने एक अपलोड किया था, उसमें pre का मॉक मैंने दिया था ibps clerk का, जिसमें मेरा स्कोर रहा था twenty four out of thirty. So मैं बस यही चीज़ आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप ये सोचते हैं कि मेरा ग्यारह नंबर आ रहा है, बारह आ रहा है, तेरह आ रहा है, फिफ्टीन क्रॉस ही नहीं हो रहा है मेरा, तो आप डर जाते हैं कि मुझसे नहीं हो पाएगा या फिर english अच्छी नहीं हो पाएगी। तो सबसे पहले ये डर अपने मन से निकाल दीजिए। अगर सब कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं और बिल्कुल कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग का एग्जाम दिए होगे या फिर नहीं भी दिए होगे तो मैं आपको बता देती हूँ कि सबसे ज़्यादा जो बैंकिंग की जो english आती है उसकी रिक्वायरमेंट ये है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर कितनी अच्छी है, आप कितनी अच्छे से चीज़ों को अंडरस्टैंड कर लेते हो। इस तरीके का क्वेश्चन पैटर्न आता है बैंक में। और मुझे किस तरीके से इंप्रूवमेंट देखने को मिली है, मैंने क्या किया है, मैं वो आपको बताऊंगी। सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसे मार्क कर लीजिए कि आपको न्यूज़पेपर रीडिंग करनी ही करनी है। आप किसी भी दिन इसे स्किप नहीं कर सकते हो, क्योंकि न्यूज़पेपर रीडिंग से ही आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर डेवलप होगी। जितनी ज़्यादा आप न्यूज़पेपर रीडिंग करोगे, जितना आप चीज़ों को समझने की कोशिश करोगे, उतना ही अच्छा आप एग्जाम में कर पाओगे। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि अगर आपकी ग्रामर उतनी अच्छी नहीं है, ग्रामर पर उतनी कमांड नहीं है, बट अगर आप डेली न्यूज़पेपर रीडिंग करते हो और आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर डेवलप हो गई है, आप अच्छा समझ लेते हो चीज़ों को, सेंटेंस समझ लेते हो, तो आप एग्जाम में अच्छे स्कोर करके आते हो, बहुत अच्छे स्कोर कर सकते हो एग्जाम में। सो यह सबसे ज़्यादा ज़रूरी है न्यूज़पेपर रीडिंग।
I know इसे इंप्लीमेंट करना बहुत ही चैलेंजिंग हो जाता है अपने आप में, कहना बहुत आसान है कि डेली करो, एक महीने, दो महीने, तीन महीने डेली कंटिन्यू रहो, बट ये अपने आप में बहुत ही चैलेंजिंग हो जाता है चीज़ों को इंप्लीमेंट करना। वही चीज़ है कि जो लोग इंप्लीमेंट कर लेते हैं वो अच्छा स्कोर कर लेते हैं। सो डेली आपको ये चीज़ करना पड़ेगा, आपको ये रूल बनाना पड़ेगा कि हाँ मुझे डेली न्यूज़पेपर रीडिंग करनी है तो करनी है। सो न्यूज़पेपर रीडिंग कहाँ से करना है, मैं कैसे करती हूँ न्यूज़पेपर रीडिंग, वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल में द हिंदू ऐप डाउनलोड करना है। जैसे आपने द हिंदू ऐप डाउनलोड किया ये वाला, उसके बाद आप ओपन करोगे तो आपको बहुत सारे सेक्शन मिल जाते हैं, राइट। यहाँ पर इस तरीके से आप देख सकते हैं national, international, home and editorial opinion, इस तरीके से आपको सारे सेक्शन मिल जाएंगे। तो आपको एडिटोरियल एंड ओपिनियन में जाना है, वहाँ पर आप किसी भी आर्टिकल को ले सकते हैं, किसी भी एडिटोरियल को उठा के पढ़ सकते हैं। जैसे कि ये एक एडिटोरियल दिया हुआ है, fall of Kabul on Afghanistan crisis, क्योंकि अभी ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा बना हुआ है, आप जानते ही होंगे कि तालिबानियों ने अफगान पर कब्जा कर लिया है इस टाइम। सो यस, ये न्यूज़ में है, तो इस तरीके से आप आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। और आपको क्या करना है, जिस तरीके ऐसे पढ़ना है, जैसे देखिए लाइन दी हुई है, history came full circle on August fifteen when the Taliban captured Kabul almost twenty years after the US launched its global war on terror. तो आपने ये एक लाइन पढ़ी, एक सेंटेंस पढ़ा आपने पूरा। अब आप इसकी मीनिंग खुद से निकालने की कोशिश करिए क्या कह रहा है। आप सोचिए कि हाँ इसकी मीनिंग क्या हो सकती है। अगर आपने मीनिंग सोचा, अगर आपको नहीं समझ आ रहा है, देखिए स्टार्टिंग में क्या होता है कि जल्दी समझ नहीं आता है। अगर आप जब हैबिचुअल हो जाओगे, धीरे धीरे आप पढ़ने लगोगे, दस दिन पंद्रह दिन बाद, तो आप चीज़ों को समझने लगोगे। स्टार्टिंग में नहीं समझ आ रहा है तो आप गूगल ट्रांसलेट से गूगल में जाकर वहाँ पर इसको कॉपी करिए, ऐसे इस तरीके से कॉपी करिए और गूगल ट्रांसलेट में जाकर इसको पेस्ट कर दीजिए, वहाँ पर आपकी मीनिंग आ जाएगी सामने और वहाँ से फिर आप समझ सकते हो। फिर धीरे धीरे आप खुद इस तरीके से समझने लगोगे, फिर आपको ऐसे ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप धीरे धीरे समझने लगोगे। बट तो स्टार्टिंग में आप इसकी हेल्प ले सकते हो, ओके। दूसरा आपको क्या करना है, इसमें बहुत सारे वर्ड आएंगे। द हिंदू जब आप पढ़ोगे तो आपको बहुत सारे ऐसे वर्ड मिलेंगे जिसकी मीनिंग आपको पता नहीं होगी। तो एक ऐप आता है Hinkhoj करके, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, क्योंकि बहुत से लोग नहीं जान पाते हैं कि कौन सा ऐप है, क्या नाम है, सर्च नहीं कर पाते हैं, तो मैं उसका लिंक दे दूंगी, आप जाइएगा वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, ओके, अगर आपके पास नहीं है तो। तो उसे आप डाउनलोड करेंगे तो जैसे ही आपके पास वो ऐप आएगा, आप ओपन करोगे ना, तो आप यहाँ पर कोई भी वर्ड पढ़ रहे हो, आपको नहीं मीनिंग समझ आ रही, तो आप ऐसे करोगे और कॉपी करोगे तो आपका वो वर्ड जो है उसकी मीनिंग आपको नीचे ही लिख कर आ जाएगी। तो आपको इस तरीके से ढूंढना नहीं पड़ेगा बार बार, तो काफ़ी ईजी हो जाता है अपने आप में पढ़ना। और सही भी लगता है कि आप एक फ्लो मेंटेन रहता है कि आप आराम से पढ़ते जा रहे हो, आपको बार बार गूगल खोलने की जरूरत नहीं पड़ रही है। और दूसरी चीज़ क्या होती है, एक प्रॉब्लम ये आती है कि आप कुछ एडिटोरियल जब पढ़ लोगे उसके बाद आपको सब्सक्रिप्शन मांगता है कि आप नहीं पढ़ सकते आगे, आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। तो मैंने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया, आप देख सकते हैं become a premium member now, मैंने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है। मैं क्या करती हूँ, जैसे इंटरनेशनल न्यूज़ हो गया वहाँ से पढ़ लिया उठा के, नेशनल न्यूज़ हो गया ये पढ़ लिया, होम में पढ़ लिया जाके। तो आपको देखिए करंट अफेयर तो हम यहाँ से तैयार कर नहीं रहे हैं, हमारा मेन फोकस ये है यहाँ पर कि हमें अपनी english को इंप्रूव करना है, हमें अपनी अंडरस्टैंडिंग पावर को बढ़ानी है। तो आप कोई भी न्यूज़ पढ़ो, उससे आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर तो बढ़ेगी। जरूरी नहीं है कि आप एडिटोरियल ही पढ़ो, आप कुछ भी पढ़ सकते हो। आप यहाँ से कुछ भी, जैसे कोई उठा लिया news Afghanistan crisis live updates, या फिर यहाँ नेशनल न्यूज़ कोई उठा लिया, Blinken talks to E M Jaishankar on Afghan crisis, तो ऐसे आप कहीं से भी कोई भी आर्टिकल उठाओ, कोई भी न्यूज़ उठाओ और पढ़ो उसे और समझने की कोशिश करो, तो इससे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। ये तो दिमाग से निकाल दीजिएगा कि एडिटोरियल पढ़ेंगे या सब्सक्रिप्शन लेंगे तो ये सब ये सब बस कहने के लिए अच्छा लगता है। आपको अगर पढ़ना है तो आप कहीं से भी पढ़ सकते हो, कोई भी आर्टिकल पढ़ो, कोई भी न्यूज़ उठा के पढ़ो और उसे समझने की कोशिश करो। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, दूसरी चीज़ आपको अपनी ग्रामर को मजबूत करना है। देखिए क्या होता है कि pre की जो english आती है और mains की english, उसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। mains की english आपकी पूरी अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होती है, पूरी रीडिंग बेस्ड होती है। जितनी जल्दी, जितनी अच्छी तरीके से आप चीज़ों को समझ लोगे उतना अच्छा आप mains में स्कोर कर सकते हो। और जो pre की english होती है वो कहीं ना कहीं आधी ग्रामर बेस्ड भी होती है रीडिंग के साथ साथ। तो ग्रामर क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि pre ही नहीं क्लियर होगा तो आप mains का पढ़कर क्या करोगे, राइट। तो ग्रामर हम किस तरीके से क्लियर कर सकते हैं, मैंने क्या किया है, मेरे पास एक बुक है अड्डा 24 की एस english करके एक बुक आती है, जैसे ये बुक है, तो ये बुक मैंने ली थी। और भी कई बुक आती हैं बट वो बुक मैंने पढ़ी नहीं है, बट मैंने सुना है कि अच्छी बुक है, लाइक एस पी बख्शी है एंड प्लिन टू पैरामाउंट है, इसके बारे में मैंने सुना है कि ये भी बहुत अच्छी बुक्स हैं, तो उनको भी आप फॉलो कर सकते हो अगर चाहो तो। बट मैंने इस बुक को पढ़ा है तो मैं इस बुक का ही आपको बता सकती हूँ कि इससे मुझे कितनी इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। तो मैंने ये बुक मंगाई थी ऑनलाइन एंड इस बुक को मैंने लिया था और यहाँ से मैंने ग्रामर अपनी क्लियर की है, जैसे tenses, voice, narration, subject verb agreement बहुत important, articles, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, conditional rules, sentences जो होते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ से पढ़ी। आप देख सकते हैं इस तरीके से इसमें आपको क्वेश्चन भी मिल जाते हैं, तो आप वहाँ से सॉल्व भी कर सकते हो, देख सकते हो कि आपने कितना प्रिपेयर कर लिया है, कितना आपको आ रहा है। तो यस, ये चीज़ें मैंने यहाँ से की हैं, अपनी ग्रामर को मैंने इस बुक से कंप्लीट किया है। एंड आप चाहो तो आप किसी टीचर को भी फॉलो कर सकते हो, जैसे जैसे कि निमिषा मैम है या फिर तरुण ग्रोवर सर हैं, तो ऐसे बहुत सारे विशाल सर हैं, तो कई सारे टीचर हैं जिनको आप फॉलो कर सकते हो। बट मैं बुक को ज़्यादा प्रीफर करती हूँ, तो मैंने बुक से ही चीज़ों को समझने की कोशिश की है। हाँ, अगर आप एक बार बुक से पढ़ लेते हो और फिर दोबारा टीचर से समझने की कोशिश करते हो तो आप ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हो। तो ये भी चीज़ है, आप ये चीज़ कर सकते हो। आई थिंक आपको एक बुक ले लेनी चाहिए अगर आपने बुक नहीं ली है, क्योंकि देखिए टीचर से पढ़ रहे हो अच्छी बात है, समझ में आ रहा है, बट चीज़ें आपके पास होनी चाहिए रिवाइज़ करने के लिए, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है इसको आपको बार बार रिवाइज़ करना पड़ेगा जिससे आपके दिमाग में बिल्कुल फिट हो जाए, आप भूलो ना। तो अगर आपके पास रहेंगी ये सारी चीज़ें तभी आप रिवाइज़ कर पाओगे, बार बार तो वीडियो देखना पॉसिबल नहीं हो पाता, राइट। तो ये चीज़ यहाँ से कर सकते हो। तो यही बुक की मैंने नाम लिख दिया हुआ है, S P Bakshi and Plinth to Paramount या फिर अड्डा एस बुक जिससे मैंने पढ़ा है। तो आप इसमें से कोई भी बुक ले लो, आपको आसानी से मिल जाएगा और वहाँ से अपनी ग्रामर को क्लियर कर लो। तीसरी चीज़ क्या है कि प्रैक्टिस। बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि प्रैक्टिस कहाँ से करें और कब स्टार्ट करें। तो प्रैक्टिस तो आपको डे वन से स्टार्ट करनी है। अगर आप ग्रामर की अभी कर रहे हो, ग्रामर अपने क्लियर कर रहे हो, तब भी आपको प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है। अगर आपकी ग्रामर क्लियर हो गई है, आप न्यूज़पेपर रीडिंग कर रहे हो डेली, तब भी आपको प्रैक्टिस करनी है। आपकी कमांड अच्छी हो गई है तब भी आपको प्रैक्टिस करनी ही करनी है। जब तक आपका फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आ जाता तब तक आपको प्रैक्टिस करनी है। तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखिए कि प्रैक्टिस को आपको नहीं छोड़ना है। और दूसरी चीज़ ये है कि कहाँ से करें प्रैक्टिस। प्रैक्टिस आप कहीं से भी कर सकते हो। बहुत सारे अगर आपने एग्जाम दिए हैं या फिर आप बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपने कोई ना कोई मॉक तो परचेस किया ही होगा, राइट। तो जिस मॉक को आपने लिया है वहाँ पर बहुत सारे सेक्शनल मॉक मिल जाते हैं आपको, सब्जेक्ट वाइज मॉक मिल जाते हैं, आपको टॉपिक वाइज मॉक मिल जाते हैं, फिलर्स का अलग, रीडिंग कंप्रहेंशन का अलग, एरर्स का अलग, इस तरीके से आपको टेस्ट मिल जाते हैं। प्लस आप गूगल पर सिंपली सर्च करोगे noun error, pronoun error, subject verb agreement का एरर, तो इस तरीके से आपको बहुत सारे पीडीएफ मिल जाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। गूगल पर जाओ और सर्च करो noun error question for banking examination, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, बहुत सारे ऐसे पीडीएफ मिल जाएंगे जिसमें नाउन के एरर्स दिए होंगे, तो वहाँ से क्वेश्चन को सॉल्व करो। तो ऐसे ही आप सारे टॉपिक के कर सकते हो आराम से। तो क्वेश्चन की कमी नहीं है, सिर्फ आप ढूंढते नहीं हो तो इसलिए आपको समझ नहीं आता कहाँ से करना है। क्वेश्चन आप गूगल पर सर्च करो सिंपली, टेलीग्राम पर इतने सारे पीडीएफ अवेलेबल हो जाते हैं, तो आप आराम से कर सकते हो। और मैं क्या करती थी, मैं प्रैक्टिस कहाँ से करती थी, मैंने भी इस तरीके से ही किया है। जैसे नाउन पढ़ा तो नाउन के क्वेश्चन कर लिए, एरर उठा के कर लिया, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ा तो उसके एरर उठा के कर लिया, सिंपली ऐसे ही सर्च करके। उसके बाद मैंने क्या किया है, कुछ मॉक थे मेरे पास तो उस मॉक से मैं करती थी, सेक्शनल मॉक से। तो उस तरीके से छोटे छोटे क्वेश्चन पहले मैं उठाती थी कि हाँ छोटे क्वेश्चन मिल जाए, क्लर्क लेवल के क्वेश्चन करना इस तरीके से पहले, उसके बाद पीओ लेवल पर आना, उसके बाद mains पर जाना, तो इस तरीके से क्वेश्चन आप कर सकते हो। और आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, स्टार्टिंग में जीरो नंबर आएंगे, निगेटिव में चले जाओगे आप, तो आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। धीरे धीरे वो चीज़ें इंप्रूव होने लगेंगी आपकी। बट हाँ, एक्सप्लेनेशन को अच्छे से समझने की कोशिश करना कि क्या चीज़ें कही जा रही हैं, कैसे पूछी जा रही हैं, ओके। और अब मैं क्या करती हूँ वो मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि मेरी कमांड थोड़ी ठीक ठाक हो गई है मुझे लगता है अब। और अब मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं Oliveboard से प्रैक्टिस करती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप Oliveboard की english कर लेते हो, अच्छा कर लेते हो, उसमें स्कोर कर लेते हो, तो आप कहीं भी english अच्छा स्कोर कर सकते हो। एग्जाम में आप डेफिनेटली अच्छा स्कोर कर सकते हो अगर आपने Oliveboard के क्वेश्चन पर कमांड कर ली है तो। तो इसलिए मुझे लगता है क्योंकि उनका लेवल कहीं ना कहीं एक अच्छा लेवल होता है, एग्जाम से थोड़ा सा अप होता है उनका लेवल, तो अगर आप वो चीज़ें कर ले रहे हो तो आप यहाँ एग्जाम में तो बिल्कुल डेफिनेटली अच्छा करके आओगे। सो बस यही चीज़ है। और जितनी आप प्रैक्टिस करोगे, जितना आप रीडिंग करोगे, बहुत आपको फ़ायदा मिलने वाला है। और मैं ऐसे ही करती हूँ तो इसलिए मुझे कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। आपके सामने ही मैंने अभी दिखाया आपको कि किस तरीके से इंप्रूवमेंट मुझे देखने को मिली है। एंड वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, थोड़ा भी आपको लगा हो कि हाँ इससे हेल्प मिल सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना है, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। एंड यस, अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी strategy के साथ, अच्छी वीडियो के साथ। तब तक अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करते रहिए। और जो भी आप टाइम टेबल बना रहे हो, टू डू बना रहे हो, न्यूज़पेपर रीडिंग करना है, तो डेली उस पर स्टिक रहिए, डेली फॉलो करिए, क्योंकि जितना आप अच्छे से इंप्लीमेंट कर ले जाओगे दो महीने तीन महीने, उसके बाद आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। सो यस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, बेस्ट ऑफ लक।